इस Brand का cycle भाई कभी भी मत खरीदना, बहुत ही ज्यादा बेकार होता है इस Brand का cycle. क्या कभी आपने इस तरीके का सुना है जब आपने किसी अपने दोस्त से पूछा हो कि मेरे को cycle लेनी है, कौन सा ब्रांड सजेस्ट कर रहा है, एंड then he says कि भाई कोई भी ब्रांड ले ले, बस इस Brand की साइकिल को मत लियो। ऐसा क्यों होता है? Let me explain. बहुत सारे लोग हैं जो दोबारा cycling को स्टार्ट कर रहे हैं अपने फिटनेस गोल को अचीव करने के लिए। सो ऑब्वियसली इतने लॉन्ग गैप के बाद जब आप अपनी cycling को दोबारा शुरू करते हो तो आपके पास नॉलेज जो होता है वो काफी लिमिटेड होता है। Now personally मैंने खुद ऐसा कई बार देखा है कि लोग शॉप में cycle को लेने आए हैं, वो खरीदने कुछ और आए थे बट शॉपकीपर उनको पीछे से कुछ और ही सेल कर रहा है। एंड कई बार तो मैंने ऐसा भी देखा है कि जो राइडर है वो बहुत ज़्यादा लंबा है, उसको स्मॉल साइज की बाइक दे दी, और कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग छोटे हैं मेरे जैसे, उनको बड़े साइज की बाइक दे दी। ना इन सब चीज़ों के वजह से ना क्या होता है, एज अ राइडर जब वो अपना दोबारा cycling को स्टार्ट करता है ना, उसका एक्सपीरियंस सबसे ज़्यादा खराब हो जाता है। एंड ऐसे सिचुएशन में ही फ्यूचर में जब वो अपने किसी फ्रेंड को सजेशन देता है ना, तो वो यही कहता है कि इस पर्टिकुलर ब्रांड का cycle मत लियो क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस खराब है। बट इन रियलिटी जब वो बंदा अपने लिए cycle को लेने गया था, उसको प्रॉपर गाइडेंस नहीं देने के वजह से उसने गलत बाइक को अपने लिए चूज कर लिया था। इन सभी चीज़ों को आज के इस वीडियो में हम लोग सही कर देंगे ताकि कल को कोई भी आपको बेवकूफ ना बना पाए और आप परफेक्ट तरीके से बाइक्स को खरीद सको। Number one, as a beginner आप जब भी cycle को खरीदने के लिए जाओगे ना, always make sure, no matter shopkeeper क्या ही बोले, आपको अपने हाइट के अकॉर्डिंग ही परफेक्ट फ्रेम साइज को परचेज करना है। अब परफेक्ट फ्रेम साइज आप अपने लिए कैसे देख सकते हो? जो भी आपका बजट है, जिस भी बाइक को आपने सेलेक्ट किया है, जिस भी ब्रांड को आपने सेलेक्ट किया है, उस ब्रांड की वेबसाइट पे जाइए, वहां पे आपको साइजिंग का इंफॉर्मेशन मिलता है। उस साइजिंग के इंफॉर्मेशन को चेक करके आपके हाइट के अकॉर्डिंग जो सबसे बेस्ट फ्रेम साइज है, आप उस फ्रेम साइज को चूज कीजिए। अगर आप ऑनलाइन परचेस कर रहे हो तो ये चीज का आपका ख्याल रखना पड़ेगा। And if you are going to a local bike shop, always make sure कि आप अपने हाइट के अकॉर्डिंग ही एक्यूरेट फ्रेम साइज को परचेस करिए। बहुत सारे ऐसे शॉपकीपर्स हैं जो जेन्युइनली इंटरेस्टेड होते हैं अपने कस्टमर्स की हेल्प करने में, बट वहीं पे कुछ शॉपकीपर्स ऐसे भी होते हैं जिनको अपना पुराना जो लॉट होता है, स्टॉक होता है, वो निकालना होता है और वो आपको कुछ भी चिपका के बस उसको निकालने में रहते हैं। तो ऐसे शॉप से दूर रहना, जेन्युइन जो शॉपकीपर्स हैं ना उनके पास जाके accurate frame size always make sure करना। नंबर टू, क्या व्हील साइज मैटर करता है जब हम नई cycle को खरीदने के लिए जाएं या कोई भी cycle खरीदे? वेल, अगर आप देखोगे तो व्हील साइज आपको डिफरेंट तरीके के मिलते हैं, राइट? अगर आप हाइब्रिड बाइक्स लेते हो तो 700C में ही आते हैं, वहीं पे जो एम टी बीज है वो 26, 27 एंड 29ers में आती है। जनरली अभी के टाइम पे 26er ना लेना ही सबसे ज्यादा बेटर है।
27 एंड 29er जो व्हील सेट्स हैं ये काफ़ी अच्छे हैं। जो 27.5 के व्हील सेट्स होते हैं ये कंट्रोल में बहुत अच्छा होते हैं, ट्रेल राइडिंग में भी काफ़ी मज़ा आता है, कंट्रोल काफ़ी अच्छा मिलता है। जो 29er के व्हील सेट्स होते हैं इनका रोलिंग काफ़ी अच्छा होता है ट्रेल्स के ऊपर भी एज वेल एज रोड के ऊपर भी। बट व्हील साइज कभी भी ये मैटर नहीं करता है कि बाइक आपको कितना ज़्यादा सूटेबल होगी। 29er wheel sets के साथ अगर आपको साइज स्मॉल फ्रेम फिट आता है तो अगर आप उसमें मीडियम फ्रेम साइज लोगे तो आपको बिल्कुल भी फिट नहीं होगा, आपके बार-बार प्राइवेट एरिया में या फिर आपके ग्रॉइन एरिया में आपका फ्रेम लगता रहेगा। तो इसीलिए हमेशा मेक श्योर करना कि परफेक्ट साइज का फ्रेम एंड आपके हाइट के अकॉर्डिंग ही जो व्हील सेट्स होता है उसको आप चूज कीजिए, जिसको हम लोग कई बार कहते हैं साइज फिट मेथड, जिसको आजकल बहुत सारे ब्रांड्स जो हैं वो प्रेफर भी करती है। नंबर थ्री, कंपोनेंट्स। अब क्या कंपोनेंट्स मैटर करते हैं किसी भी बाइक को खरीदने के लिए? वेल, अगर मैं बोलूं यस मैटर भी करते हैं एंड नो मैटर नहीं भी करते हैं। यस मैटर क्यों करते हैं? कई बार मैंने ऐसा देखा है कि जो ब्रांड है वो वेबसाइट पे कुछ और कंपोनेंट दिखा रहा है कि मैं आपको ये वाला कंपोनेंट दे रहा हूं, बट इन रियलिटी जब आप उस साइकिल को खरीदते हो आपको कंपोनेंट्स कुछ और ही मिल जाता है। Do you understand मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ? ब्रांड वेबसाइट पे कुछ और कह रही है कि मैं आपको रॉक शॉक्स दे रहा हूँ, मैं आपको फलाना दे रहा हूँ, बट आपको स्टोर पे जाने के बाद मिल रहा है सनटूर और शॉपकीपर आपको कह रहा है कि ये लेटेस्ट मॉडल है जिसमें चेंज हो गया है। तो ऐसा कई बार नहीं होता है बॉस। कभी भी खरीदने के लिए जाओगे कोई भी ब्रांड का बाइक चूज करो, ऑलवेज उसके वेबसाइट पर जाकर उसके कंपोनेंट्स का पूरा अच्छे तरीके से देख लो, उस पेज को सेव कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो एंड then उस साइकिल को शॉप पे जाके आप चेक करो कि सारे कंपोनेंट्स एक्यूरेट है या नहीं है। क्योंकि अगर ब्रांड कुछ भी चीज़ें चेंज करती है ना तो उसको वेबसाइट पे सबसे पहले अपडेट कर देती है। एंड टू बी ऑनेस्ट मैंने ऐसे कई ब्रांड्स को देखे हैं जिनका वेबसाइट पे चेंज नहीं होता है कुछ भी, वेबसाइट पर लिखा रहता है मैं आपको रॉक शॉक्स रिकॉन दे रहा हूँ, बट पीछे से आपको कुछ और ही चिपका दिया जाता है। But as a user and as a investor जो आप अपना पैसा लगा रहे हो साइकिल खरीदने में, ब्रांड की वेबसाइट अच्छे से चेक करो, सारे कंपोनेंट्स को अच्छे से चेक करो एंड then अगर आप शॉप से लेते हो तो शॉप पे अच्छे तरीके से वेरीफाई करके ही खरीदना। इवन the part number या फिर मॉडल जो होता है ना पार्ट्स का, वो भी चेक कर लेना। Number four, use case scenario. अब यूज केस सिनारियो क्या हो गया भाई ऐसा कि साइकिल में यूज केस सिनारियो क्या है? इसके पीछे एक रीजन है, वो है कि मैंने एक बार देखा एक बंदे को राइड करना था सिर्फ रोड पे, उसको कुछ भी एक्स्ट्रा फन एलिमेंट नहीं करना था, उसको ट्रेल्स भी नहीं करना था, उसको कुछ भी नहीं करना था। ऐसे केसेस में आपको रिकमेंड करनी पड़ती है या तो हाइब्रिड या फिर road bike. However I found out कि जो शॉपकीपर था वो उसको रिकमेंड कर रहा है कि बॉस एमटीबी खरीदो, आराम से रोड पे चलाओगे। एमटीबी का उसका कोई यूज है नहीं उस तरीके से। यस it is true, आपको कंट्रोल अच्छा मिल जाएगा, बट then आपको ड्रैग ज़्यादा मिलेगा, आपको ग्रिप ज़्यादा मिलेगा, राइडिंग उतनी अच्छे तरीके से नहीं हो पाएगी जितनी अच्छी एक हाइब्रिड और एक रोड बाइक पे होती है। तो इसीलिए आपको सबसे पहले ये देखना है कि आपको जो राइडिंग है आपका यूज केस क्या है। क्या आपको सिर्फ रोड पे ही राइड करना है, शहरों में ही चलाना है, तो आपके लिए हाइब्रिड या रोड बाइक जो होती है सबसे बेस्ट हो सकती है। बट अगर आप किसी गाँव में रहते हो जहाँ पे कच्चे रास्ते भी हैं, पक्के रास्ते भी हैं, उबड़ खाबड़ रास्ते भी हैं या फिर खराब से खराब रास्ते भी हैं, तो ऐसे सिचुएशन में आपके लिए जो एमटीबी होती है वो बेस्ट होती है। अगर आप पहाड़ों पे रहते हो तो ऑब्वियसली पहाड़ों पे तो काफ़ी अच्छे नेचुरल ट्रेल्स होते हैं। अब वहाँ पे अगर कोई आपको बोलेगा कि भैया तू रोड बाइक चला, तो क्या कभी फन कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। तो ऑलवेज मेक श्योर अपने यूज के सिनारियो के अकॉर्डिंग ही आप बाइक को सेलेक्ट कीजिए। फ्यूचर अपग्रेडिंग कैपेबिलिटीज, जब भी न्यू cycle को परचेस करने के लिए जाओगे ना, अगर आपका बजट अलाउ करता है तो एक ऐसा बाइक ही आप परचेस करो जिसको आप फ्यूचर में भी अपग्रेड कर सको। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आप एक कैसेट सिस्टम के साथ बाइक को परचेस करते हो ना, जिसमें कैसेट लगा हुआ है विद कैसेट वाला हब, तो उसको आप फ्यूचर में वन बाय इलेवन या फिर इलेवन स्पीड तक काफ़ी इजीली अपग्रेड कर सकते हो। बट वहीं पे अगर आप एक फ्री व्हील वाले सिस्टम को लेते हो तो आपको हब चेंज करना पड़ता है, आपको न्यू कैसेट खरीदना पड़ता है, सब कुछ करना पड़ता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ जाता है। कई बार मैंने देखा है जो फ्री व्हील वाले बाइक्स होते हैं ना, उनका फ्रंट का सस्पेंशन भी बहुत ही ज़्यादा बेकार होता है। कई बार तो क्विक रिलीज क्लैम्प के साथ भी नहीं आता है, नट लगा हुआ होता है। तो ऐसी चीज़ों में फ्यूचर अपग्रेडेबिलिटीज़ ना काफ़ी ज़्यादा रेस्ट्रिक्टेड हो जाती हैं एंड फिर आप उसको अपग्रेड भी नहीं करते हो because cost बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। सो, हमेशा ऐसे जगह पे पैसा लगाओ जिसको फ्यूचर में आप अपग्रेड कर सको और उसको अच्छे से एंजॉय कर सको। जो ये सिक्स नंबर पॉइंट है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब भी लोकल शॉप से खरीदने के लिए जाओगे ना, ऑलवेज दुकानदार से ये ज़रूर पूछ लेना कि भैया वारंटी में क्या-क्या चीज़ें इंक्लूडेड है। कई बार मैंने देखा है लोग कहते हैं कि मेरे को कंपनी ने बोला है कि एक साल की वारंटी है, मेरा तो फोर्क टूट गया, पर अब वो मेरे को वारंटी नहीं दे रही है। यस, बिल्कुल नहीं देगी, because वो जो फोर्क है वो वारंटी पीरियड में नहीं आता है। So before you buy any bike, कोई भी न्यू बाइक खरीदने से पहले अच्छे से क्लियर कर लीजिए कि वारंटी पीरियड में क्या-क्या चीज़ें कवर होंगी और क्या-क्या चीज़ें कवर नहीं होंगी। जो वेयर एंड टेयर के पार्ट्स होते हैं वो वारंटी में कई बार कवर नहीं किए जाते हैं उस ब्रांड के द्वारा जिसका बाइक आप खरीद रहे हो। बट अगर वहीं पे अगर फ्रेम होता है, हैंडल बार होता है, स्टेम होता है जो उसी पर्टिकुलर ब्रांड का है, तो वो चीज़ें ब्रांड में वारंटी के अंदर कवर हो जाती हैं, बट कंज्यूमेबल पार्ट्स नहीं होते हैं वारंटी के अंदर कवर। इंस्टाग्राम हैंडल में कई लोग मेरे को मैसेज करते हैं कि भैया मैंने इस पर्टिकुलर ब्रांड का cycle खरीदा था और इसका जो सस्पेंशन फोक है ये खराब हो गया है, अब ब्रांड मेरे को वारंटी नहीं दे रहा है, बट ब्रांड ने मेरे को बोला था कि इसमें आपको छः महीने तक का वारंटी देंगे। तो ऐसे सिचुएशंस में ना जब भी आप किसी भी ब्रांड से cycle खरीदो, फिर चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन, अगर आप ऑनलाइन परचेस कर रहे हो तो आप चैट कर रहे हो उसके साथ, उस चैट को रिकॉर्ड कर लो। अगर आप कॉल पे बात कर रहे हो तो कॉल को रिकॉर्ड कर लो, या फिर अगर आप किसी शॉपकीपर से खरीद रहे हो तो कोई प्रूफ आपके पास ज़रूर होना चाहिए कि उस पर्टिकुलर बंदे ने ये चीज़ें आपको बोली थी कि ये ये चीज़ें आपके पास वारंटी में कवर्ड है, तभी जाके आप उसका वारंटी ले पाओगे। अभी वीडियो के शुरू में मैंने ये क्यों कहा था कि भैया ये वाले पर्टिकुलर ब्रांड का cycle मत लेना। हर एक पर्टिकुलर ब्रांड अपने साइकिल्स को बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करती है, डेवलप करती है, मार्केटिंग में काफ़ी अच्छा स्पेंड करती है, बहुत सारे लोग होते हैं जो उस कंपनी के लिए काम करते हैं। तो कोई भी ब्रांड कभी ऐसा नहीं चाहेगी कि अपने ब्रांड नेम को खराब करने के लिए वो खराब Product मार्केट में निकाले। जो इंडियन ब्रांड्स हैं हमारे, उनकी बाइक सिर्फ अभी इंडिया में बिकती है। इंटरनेशनल ब्रांड्स जो बाहर से इंपोर्ट होती है ना इंडिया में, सेम cycle जो आप खरीद रहे हो वही same cycle all over the world में भी बेची जाती है विथ एग्जैक्ट सेम क्वालिटी। तो अगर कोई आपको ये बोले कि इंडिया में बेकार क्वालिटी बेची जाती है तो भैया वो झूठ बोल रहा है, वो अपना उल्लू सीधा करने के लिए कुछ अलग अलग टेक्निक लगा रहा है ताकि उसको पैसे मिल जाए उस ब्रांड से, या फिर कुछ और उसका मोटिव होता है। तो ऐसे चीज़ों से दूर रहना, हमेशा यही कोशिश करना अच्छे ब्रांड्स की बाइक खरीदो, अच्छे से वारंटी को देख लो एंड अपने पैसे को सही जगह पे लगाओ। तो I hope कि ये जो कुछ पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं इससे आपको ना बहुत ही अच्छी तरीके से इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके अलावा तो मैं ऑलवेज प्रेजेंट हूँ, आपको कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लो, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दो। I am always there to help you guys. So I see you with some more videos. Until then, bye bye.